नमस्कार, मैं श्रवण शुक्ला मिर्च की खेती में आपका स्वागत करता हूँ। मिर्च का उपयोग हरी तथा पकी दोनों प्रकार से किया जाता है। इसमें चरपरापन कैप्सिसिन के कारण होता है। मिर्च के सफल उत्पादन के लिए गर्म तथा आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। मिर्च उत्पादन हेतु उचित तापमान 15 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड माना जाता है। जिन स्थानों में 75 सेंटीमीटर से लेकर 125 सेंटीमीटर के मध्य वर्षा होती है, वहां पर इसकी खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। मिर्च की फसल पाला नहीं सह पाती तथा कम आर्द्रता एवं अधिक तापक्रम होने पर फूल झड़ने लगते हैं। सूखी लाल मिर्च हेतु खरीफ की फसल उपयुक्त रहती है। प्रजातियां। मिर्च की किस्मों को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला मसाले वाली किस्में, दूसरा अचार वाली किस्में तथा तीसरी सब्जी वाली किस्में। मसाले वाली किस्मों में मुख्य रूप से पूसा ज्वाला, काशी अनमोल, Pusa Shefali, Pant C one, Pant C two, Kalyanpur Surkh, Kalyanpur Chanchal, Kalyanpur Chamatkar, Kalyanpur Chaman, Pusa Sadabahar, Kashi Vishwanath, Punjab Lal, Arka Gaurav, Arka Basant आदि प्रमुख हैं। इसी प्रकार अचार वाली किस्मों में कल्याणपुर कल्याण अचार के लिए अच्छी किस्म मानी जाती है। सब्जी वाली किस्मों में मुख्य रूप से California wonder, yellow wonder, bullnose, Chinese joint तथा बर्ड बीटर आदि प्रमुख हैं। खेत की तैयारी। मिर्च की फसल सभी प्रकार की भूमियों में की जा सकती है, परंतु दोमट, चिकनी दोमट मिट्टी सर्वोत्तम मानी जाती है, जिसमें कार्बनिक पदार्थ पर्याप्त मात्रा में हो। मिट्टी का जल निकास अच्छा होना चाहिए तथा मृदा का पीएच मान 5.8 से 6.5 के बीच होना उपयुक्त रहता है। खेत की तैयारी में पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से तथा बाद में दो तीन जुताइयाँ देसी हल या कल्टीवेटर से करके पाटा लगाकर खेत को समतल तथा भुरभुरा बना लेना चाहिए। बीज की मात्रा एवं रोपाई। मिर्च की फसल को सामान्यतः पौधरोपण द्वारा उगाया जाता है। पौध के लिए मई से जुलाई तथा फरवरी से मार्च में बुआई की जाती है। एक हेक्टेयर में पौध लगाने के लिए एक किलोग्राम तथा संकर प्रजातियों के लिए 300 ग्राम बीज की आवश्यकता होती है। पौध तैयार करने के लिए लगभग 200 वर्ग मीटर क्षेत्र में बीज बोना चाहिए। इसके लिए 3 मीटर लंबे 1.2 मीटर चौड़े आकार के 10 से 12 बीज सैयाओं की आवश्यकता होती है। बीज सैया भूमि से 10 से 15 सेंटीमीटर ऊंचा बनाना चाहिए। क्यारियों में 20 किलोग्राम सड़ी गोबर की खाद, 100 ग्राम सुपर फास्फेट एवं 50 ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास मिलाना चाहिए। बीज की बुआई हमेशा लाइनों में करनी चाहिए। लाइन से लाइन की दूरी 10 से 12 सेंटीमीटर एवं पौध से पौध की दूरी 5 सेंटीमीटर तथा बीज को 1 से 1.5 सेंटीमीटर की गहराई पर बोना चाहिए। बीज को बोने के पश्चात सड़ी गोबर की खाद व मिट्टी के मिश्रण की एक सेंटीमीटर मोटी तह से ढक देते हैं। इसके बाद क्यारियों को सूखे घास से ढक देना चाहिए। बीज जमने के पूर्व हजारे से सिंचाई करनी चाहिए। बरसात के दिनों में पौधे चार से छः सप्ताह में तथा जाड़े में लगभग आठ से दस सप्ताह में रोपने योग्य हो जाते हैं। पौध को नर्सरी से उखाड़ने के पूर्व हल्की सिंचाई करनी चाहिए ताकि पौधों को जड़ सहित आसानी से उखाड़ा जा सके। पौधों की रोपाई तैयार खेत में लाइनों में करनी चाहिए। यदि रोपाई जुलाई से सितंबर में करनी है तो लाइन से लाइन की दूरी 60 सेंटीमीटर तथा पौध से पौध की दूरी 40 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। जबकि मार्च अप्रैल में लाइन से लाइन की दूरी 45 सेंटीमीटर तथा पौध से पौध की दूरी 30 सेंटीमीटर रखते हैं। जहां तक संभव हो रोपाई का कार्य शाम के समय करना चाहिए। रोपाई के बाद खेत में सिंचाई अवश्य करनी चाहिए। रोपाई के चार पाँच दिन बाद मरे हुए पौधों के स्थान पर नए पौधों को लगा देना चाहिए। खाद एवं उर्वरक। मिर्च की अच्छी उपज लेने के लिए खाद तथा उर्वरक दोनों का प्रयोग करना लाभदायक होता है। खेत की तैयारी के समय या पौधों की रोपाई से कम से कम 20 से 25 दिन पहले खेत में 200 से 250 कुंटल सड़ी गोबर की खाद प्रति हेक्टेयर के हिसाब से मिलाना चाहिए। उर्वरकों का प्रयोग हमेशा मृदा परीक्षण के आधार पर करना लाभदायक रहता है। यदि किसी कारणवश मृदा परीक्षण न हो पाया हो तो 60 से 80 किलोग्राम नत्रजन, 40 से 50 किलोग्राम फास्फोरस तथा 40 किलोग्राम पोटास प्रति हेक्टेयर तत्व के रूप में खेत में डालना चाहिए। नत्रजन की आधी मात्रा, फास्फोरस एवं पोटास की पूरी मात्रा रोपाई से पहले खेत में देना चाहिए तथा नत्रजन की शेष आधी मात्रा को दो बराबर भागों में बांटकर रोपाई के 20 तथा 40 दिन बाद खड़ी फसल में टॉप ड्रेसिंग के रूप में देना चाहिए। सिंचाई। मिर्च के खेत में यदि नमी नहीं रहती है या खेत सूखा रहता है तो इस स्थिति में फूल एवं फल गिरने लगते हैं, साथ ही साथ फलियां ठीक से भर नहीं पाती।
और उनके आगे के सिरे सिकुड़ जाते हैं। अतः खेत में हर समय सामान्य नमी बनाए रखना चाहिए। इसके लिए गर्मियों में 6 से 8 दिन के अंतराल पर तथा जाड़ों में 10 से 15 दिन के अंतर पर सिंचाई करना चाहिए। वर्षा ऋतु में खेत से जल निकास का उचित प्रबंध अवश्य करना चाहिए। खरपतवार नियंत्रण। मिर्च में खरपतवार नियंत्रण हेतु निराई गुड़ाई करना आवश्यक है। पहली निराई गुड़ाई रोपाई के 20 से 25 दिन बाद एवं दूसरी 40 से 45 दिन बाद करते हैं। मिर्च के पौधों की जड़ें कम गहरी होती हैं, इसलिए गुड़ाई हल्की करनी चाहिए। गुड़ाई करते समय पौधों पर मिट्टी चढ़ा देना चाहिए। मिर्च की पुष्पावस्था में निराई गुड़ाई नहीं करनी चाहिए। खरपतवार नाशी रसायनों द्वारा भी खरपतवार का नियंत्रण किया जा सकता है। रोग नियंत्रण। मिर्च की फसल में आर्द्र गलन, जीवाणु उकठा, मूल ग्रंथि, पर्णकुंचन तथा फल सड़न रोग लगते हैं। आर्द्र गलन यह रोग नर्सरी में लगने वाली प्रमुख बीमारी है, जो कि पिथियम फाइटोप्थोरा नामक फफूंदी के कारण होती है। इस रोग में पौधे भूमि की सतह के पास से गलने लगते हैं। नर्सरी में पौधों का मुरझाना तथा सूखना इस बीमारी के प्रमुख लक्षण हैं। इस रोग के नियंत्रण के लिए बीज को 2 ग्राम कैप्टॉन या थीरम से प्रति किलोग्राम की दर से उपचारित करके बुआई करनी चाहिए तथा बीज बोने के 10 से 15 दिन बाद नर्सरी में कैप्टान दवा की 2 ग्राम मात्रा को प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना चाहिए। जीवाणु उकठा, यह जीवाणु जनित बीमारी है। रोग का प्रभाव पहले निचली पत्तियों से आरंभ होता है। तने को काटने पर उसमें भूरा जमा हुआ पदार्थ दिखाई देता है। रोगग्रस्त पौधे सूख जाते हैं। इस रोग के रोकथाम के लिए अवरोधी या सहनशील प्रजातियों की बुआई करनी चाहिए। रोपाई के पहले स्ट्रेप्टोसाइक्लिन 100 मिलीग्राम को प्रति लीटर पानी में घोलकर पौधों को आधा मिनट तक डुबोकर रोपाई करनी चाहिए। इससे इस रोग से बचा जा सकता है। मूल ग्रंथि, इस रोग में पौधों की वृद्धि कम हो जाती है तथा जड़ों में गांठें बन जाती हैं। इस रोग के नियंत्रण के लिए खेत में नीम की खली 25 कुंटल प्रति हेक्टेयर की दर से मिलाना लाभप्रद होता है। पर्णकुंचन रोग, यह रोग वायरस के द्वारा फैलता है। इस रोग में पत्तियों का मुड़ना, पीला पड़ना, पत्तियों का छोटा रह जाना, पौधे का बौना रह जाना आदि प्रमुख लक्षण हैं। इस रोग में इस रोग से ग्रसित पौधों पर फलियां नहीं बनती और यदि बनती भी हैं तो बहुत छोटी रह जाती हैं। यह वायरस सफ़ेद मक्खी के द्वारा फैलता है, अतः इसके नियंत्रण के लिए साइपरमेथ्रिन दवा के दशमलव एक पाँच प्रतिशत घोल का छिड़काव 10 दिन के अंतराल पर करना लाभदायक रहता है तथा इस रोग से बचने के लिए रोगरोधी किस्मों की बुआई करनी चाहिए। फल सड़न रोग। इस रोग के लक्षण प्रायः पके हुए फलों पर दिखाई देते हैं। फलों पर गोल धब्बे बन जाते हैं तथा फल सड़ने लगते हैं। इस रोग की रोकथाम के लिए स्वस्थ तथा प्रमाणित बीज की बुआई करनी चाहिए। खड़ी फसल में ब्लाइटॉक्स 50 या इंडोफिल एम पैंतालीस दशमलव दो प्रतिशत का घोल बनाकर 15 से 25 दिन के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए। कीट नियंत्रण। मिर्च की फसल में लगने वाले प्रमुख कीट थ्रिप्स, कटुआ कीट, फली छेदक तथा माहू हैं। थ्रिप्स, यह कीट पौधों के विभिन्न भागों से रस चूसते हैं, जिससे पत्तियों पर सफ़ेद धारियां पड़ जाती हैं, पत्तियां मुड़ जाती हैं तथा फूल लगना बंद हो जाता है। फसल की बढ़वार भी रुक जाती है। इस कीट के नियंत्रण के लिए साइपरमेथ्रिन दशमलव एक पाँच प्रतिशत का छिड़काव खड़ी फसल पर करना चाहिए। कटुआ कीट, इस कीट का प्रभाव पौधों की छोटी अवस्था में अधिक होता है। यह कीट मिर्च के पौधों को जमीन की सतह से काट देते हैं। इस कीट के नियंत्रण के लिए 20 से 25 किलोग्राम एल्डेक्स 5% धूल को जमीन में रोपाई से पूर्व मिला देना चाहिए। फली छेदक, इस कीट की सूंडियाँ फलियों में छेद करके उसके अंदर घुस जाती हैं तथा फलियों को अंदर से खाती रहती हैं। इसकी रोकथाम के लिए नीम की गिरी 40 ग्राम को पीसकर प्रति लीटर पानी में घोलकर 10 दिन के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए तथा डेसिस 28 ईसी दवा 1 मिलीलीटर को 2 लीटर पानी में या कार्बोसल्फान 25 ईसी 2 मिलीलीटर दवा को प्रति लीटर पानी में घोलकर 15 दिन के अंतराल पर छिड़काव करना लाभदायक रहता है। माहू कीट, इस कीट के शिशु एवं प्रौढ़ दोनों ही पत्तियों से रस चूसते हैं। इसकी रोकथाम के लिए फसल की शुरू की अवस्था में मेटासिस्टॉक 25 ईसी या साइपरमेथ्रिन का 1.5 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए। तुड़ाई एवं उपज। मिर्च की तुड़ाई इसके प्रयोग के आधार पर निर्भर करती है। हरी मिर्च या शिमला मिर्च की तुड़ाई मिर्च के पूर्ण आकार होने पर करते हैं। अचार वाली मिर्च की तुड़ाई फसल के पूरी तरह से लाल होने पर किया जाता है तथा मसाले के लिए तुड़ाई मिर्च के पूरी तरह पकने के बाद जब सूखने के लक्षण दिखाई दें तब करनी चाहिए। मिर्च की उपज किस्म, भूमि, जलवायु, और फसल प्रबंधन पर निर्भर करती है। आमतौर पर हरे मिर्च की उपज 75 से 100 कुंटल और सूखे मिर्च की 10 से 12 कुंटल प्रति हेक्टेयर उपज प्राप्त हो जाती है। धन्यवाद।